सावली पुलिस ने 134 गोवण्ष को रिहा किया सावली पुलिस ने किस परिसर से इन जानवरों को रिहा किया देखते हैं इस पूरी खबर में सावली तसिल के बागोली बूटी परसर में अवय तरीके से 100 से अधिक जानवर बांग कर रखे जाने की जानकारी सावली पुलिस को दी गई जानकारी की आधार पर जब पुलिस वहाँ पर पहुंची तो पुलिस ने पाया कि कुल 134 गोवंच जानवर बिना चारा तथा पानी के अत्यनत निर्दैता पुर्वक बांद कर रखे गए हैं और इन जानवरों की अंदाजन की मत 6,7,000 रुपे के आस्पाद बताई जारी है और ततकाल इन जानवरों को चारा तथा पानी की व्यवस्ता कर वैदिकी के जानच के लिए दो रक्षन संस्ता में भेजा गया ऐसा अनुमान लगाय जा रहा है इन जानवरों को गदल खाने में ले जानने के लिए निर्दैता पुर्वक बांद कर रखा गया था चावली पूलिस टेशन में इसके तवध विविन धाराओं के अंदरकत अग्यात आरुपी पर मामला दर्श किया गया है और इस मामले की जान चावली के थानेदार बॉर्गर के मारदर्शन में साइक पूल की दिच्चर खीडगरे कर रहे है CTV के लिए हमारे विशेश प्रतिनदी प्रविन के टाम की रिपोर्ट